दोस्तों ये है MSI GF65 Thin RTX 2060। तो दोस्तों आज हम करने वाले हैं इसकी UNBOXING. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि ओवरऑल लैपटॉप कैसा रहता है, क्या इसके फर्स्ट इंप्रेशन रहते हैं, तो हमारी वीडियो को एंड तक देखना ना भूलें। और तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों मेरा नाम है अक्षित, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो मैं आपको UNBOXING से पहले एक बात बता दूं कि जो हमारा लैपटॉप है रिसेंटली लॉन्च्ड है, ये जनवरी में लॉन्च हुआ है। तो चलिए आइए अब हम इसकी UNBOXING कर लेते हैं।
दोस्तों ये है हमारा लैपटॉप का बॉक्स। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता दूं जो हमारा लैपटॉप है मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया। तो एक काम करते हैं, हम इसको फटाफट से बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमने बॉक्स जो है वो ओपन कर लिया है। तो बॉक्स ओपन करते हैं हमें यहाँ पे सबसे सामने ही एमएसआई का एक लोगो देखने को मिलता है और एमएसआई का एक बॉक्स देखने को मिलता है। तो एक काम करते हैं, फटाफट हम इस बॉक्स को भी निकाल लेते हैं।
दोस्तों ये हमारा बॉक्स, इसके हमें सामने बिल्कुल एमएसआई की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है।
तो अगर मैं इसके पीछे की बात करूँ तो हमें इसमें कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे हमें कुछ इसमें प्रिकॉशंस भी देखने को मिल जाती है, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा।
और यहाँ पे हमें लेफ्ट साइड में यहाँ पे हमें कुछ इसकी लैपटॉप की डिटेल्स देखने को मिल जाती है। यहाँ पे लैपटॉप का जो मॉडल नंबर है वो लिखा हुआ है, यहाँ पे लैपटॉप मैन्युफैक्चरिंग डेट और यहाँ पे काफ़ी सारी डिटेल्स हमें देखने को यहाँ पे मिल जाती हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। बैक साइड की बात करूँ तो बैक साइड में हमें इसमें एमएसआई का एक और ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। और राइट साइड की बात करूँ तो राइट साइड में हमें यहाँ पे इसमें कुछ इस तरीके का एमएसआई का ब्रांडिंग के साथ एमएसआई का लोगो और हमें ऐसा कुछ देखने को मिल जाता है इसमें।
और बिल्कुल आगे की तरफ जहाँ से हमारा जो बॉक्स है वो ओपन होता है, वहाँ पे हमें ट्रू गेमिंग लिखा हुआ मिल जाता है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो अब काम करते हैं, फटाफट इस बॉक्स को भी हम ओपन कर लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपने बॉक्स को जो है वो ओपन कर दिया है। तो अब मैं इसको ज़रा एक बार यहाँ से हटा देता हूँ। और जैसे ही मैं इसको यहाँ पे हटाता हूँ तो यहाँ पे हमें अपना लैपटॉप देखने को मिल जाता है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा।
तो लैपटॉप को मैं उठा के एक पर एक तरफ रख देता हूँ और हम एसेसरीज़ देख लेते हैं इसमें हमें क्या-क्या देखने को मिलती है। दोस्तों इसके अंदर हमें चार्जर के साथ साथ एक वारंटी कार्ड देखने को मिल जाता है, जिससे कि मैं साइड में रख देता हूँ। आपको दिख रहा होगा यहाँ पे जो हमारा ये चार्जर है हमें यहाँ पे इसके साथ मिलता है। तो हमें इसको यहाँ पे इसको अटैच करना पड़ता है। तो मैं आपको एक बार अटैच करके दिखा देता हूँ। दोस्तों जैसे कि आपको दिख रहा होगा हमारा ये चार्जर है, मैंने इसको ये कनेक्ट कर दिया है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने एक बार लैपटॉप की तरफ।
तो फाइनली दोस्तों ये है हमारा लैपटॉप। तो अब हम एक काम करते हैं, फटाफट से एक बार इसको ओपन कर लेते हैं। तो अगर दोस्तों फर्स्ट impression की बात करूँ तो फर्स्ट impression में लैपटॉप मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगा है और काफ़ी बेहतरीन लगा है। तो फटाफट से एक बार हम इसके क्विक स्पेसिफिकेशंस देख लेते हैं इसको ऑन करते हुए। तो यहाँ से मैं इसको एक बार ऑन कर देता हूँ। दोस्तों स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करूँ तो सबसे पहले मैं आपको इसका मॉडल नंबर बता देता हूँ। जो मॉडल नंबर है वो है इसका GF65 thin ten S R one twenty five eight I N इसका मॉडल नंबर है। और मैं सबसे पहले आ, आ जाता हूँ इसके प्रोसेसर एंड मेमोरी फीचर्स पर। जैसे कि आपको दिख रहा होगा प्रोसेसर एंड मेमोरी फीचर्स में जो इसकी डेडिकेटेड ग्राफिक मेमोरी टाइप है वो है डी डी आर सिक्स, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। और डेडिकेटेड ग्राफिक मेमोरी कैपेसिटी जो है वो छः जी बी की है, जो कि इस रेंज में मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिली है। जो इसका Intel core i seven tenth gen हमें देखने को मिलता है।
टेन जन लेटेस्ट जन है तो उसके हिसाब से भी हमें अच्छा देखने को मिलता है। पाँच सौ बारह जी बी इसमें एस एस डी देखने को हमें मिलती है और रैम हमें इसमें सिक्सटीन जी बी की देखने को मिलती है। जो रैम है वो D D R four type की ही देखने को मिलेगी। और अगर प्रोसेसर वेरिएंट के बारे में बात करूँ तो प्रोसेसर वेरिएंट हमें इसमें ten thousand seven hundred fifty H का देखने को मिलेगा और चिपसेट इसमें हमें इंटेल का हमें देखने को मिलेगा। और क्लॉक स्पीड हमारी टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ की नॉर्मल रहेगी और बूस्ट अप टू फाइव गीगाहर्ट्ज़ इसमें जाएगी। और इसमें ग्राफिक प्रोसेसर जो है वो है Nvidia GeForce R T X two zero six zero, जो कि काफ़ी बेहतरीन है, जिसमें आके आप मैक्सिमम गेम्स आप मैक्सिमम सेटिंग्स में चला सकते हैं। इसमें विंडोज़ टेन होम हमें देखने को मिलता है। पोर्ट्स के बारे में बताऊँ तो इसमें पोर्ट्स हमें कुछ ये देखने को मिल जाते हैं। एक H D M I port भी हमें इसमें देखने को मिलता है। और फटाफट में अगर आप उसको डिस्प्ले के बारे में बताऊँ तो उसमें टच स्क्रीन नहीं हमें देखने को मिलता है। और स्क्रीन साइज़ जो है वो 15.6 इंच का है। स्क्रीन रेजोल्यूशन जो उसके है वो 1920 ट्वेंटी इंटू थाउजेंड एट्टी पिक्सल्स के हमें देखने को मिल जाते हैं। स्क्रीन टाइप जो है वो full H D L E D backlit I P S display में one forty four hertz one forty four hertz का हमें इसमें डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा है, जो कि आपके गेमिंग एक्सपीरियंस को और जो आपके मूवीज़ होंगी, जो आपके वीडियो एक्सपीरियंस को या फिर आपके लैपटॉप के चलाने के एक्सपीरियंस को काफ़ी अच्छा बनाता है। और बुल्ट इन डुअल स्पीकर देखने को मिल जाते हैं, बुल्ट इन माइक्रोफोन देखने को हमें इसमें मिल जाता है। दोस्तों सबसे पहले अगर मैं इसके कीबोर्ड के बारे में बात करूँ तो कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी मुझे इसमें सबसे बेस्ट देखने को मिली है। ये कुछ कुछ M S I G F sixty three की तरह देखने को हमें यहाँ पे मिलता है, लेकिन जो की डिस्टेंस है वो उसमें काफ़ी बेहतरीन, काफ़ी अच्छी तरह इन्होंने मेंटेन किया हुआ है। और जो यहाँ पे अगर मैं बताऊँ, यहाँ पे यहाँ पे आपको core i seven ten gen देखने को मिल जाता है, R GeForce R T X इसमें आपको एनवीडिया का देखने को मिल जाता है। टच पैड मुझे अब तक का सबसे स्मूथ टच पैड इसमें देखने को मिला है, जो कि हल्का सा भी कहीं पे भी नहीं अटकता है, काफ़ी बेहतरीन मेरे को एक्सपीरियंस देता है। और ये जो सरफेस है थोड़ा सा इसमें हमें निशान पड़ते हुए दिखते हैं, लेकिन ये एंटी स्क्रैच सरफेस है, बिल्कुल भी आपको इसको स्क्रैच देखने को नहीं मिलेंगे जैसा कि आपको दिख रहा होगा। और मैं बताऊं तो टाइपिंग करने में भी आपके लिए कीबोर्ड बेस्ट रहेगा इस रेंज में। अगर आप टाइपिंग की प्रैक्टिस करना चाहते हैं, जैसे कि आपको दिख रहा होगा टाइपिंग करनी इसमें काफ़ी आसान है। और लाइटनिंग के बारे में और लुक के बारे में बात करूँ तो बेस्ट मुझे लुक में देखने को मिला है, रेड कीज़ के साथ ही मुझे काफ़ी अच्छा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो, तो अगर मैं इसके पीछे से बात करूँ तो पीछे से भी हमें थोड़ा सा अट्रैक्टिव देखने को मिला है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। पीछे से भी अगर इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो इसमें यहाँ पे प्लास्टिक तो यूज़ किया गया है, लेकिन काफ़ी मजबूत प्लास्टिक है, जो कि और लैपटॉप से मजबूत है और और लैपटॉप से अच्छी भी हमें यहाँ पे एम एस आई में हर एक लैपटॉप में देखने को मिलती है। तो दोस्तों अगर मैं बात करूँ इसके साइड साइड्स की और इसकी स्लिमनेस की, तो स्लिम मुझे ये देखने को अच्छा मिल जाता है, क्योंकि इसमें प्रोसेसर प्रोसेसर काफ़ी हैवी है तो थोड़ा सा मेरे को ये थिक देखने को मिलता है, क्योंकि प्रोसेसर हैवी होने की वजह से थोड़ा सा थिक तो आपको लैपटॉप देखने को मिलेगा। और यहाँ पे हमें इसके स्पीकर देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक इसका यहाँ से आपको आवाज़ सुनाई देगी और यहाँ से यहाँ से भी आपको देखने को ये मिल जाते हैं और राइट साइड में आपको यहाँ से देखने को ये मिल जाएंगे। और अगर मैं बताऊँ तो इसकी जो फिनिशिंग है साइड से कॉर्नर से, ये मुझे अब तक और laptops में नहीं देखने को मिली, जो कि एक सच्चाई है। ऐसी फिनिशिंग की वजह से अगर आपका लैपटॉप कभी कॉर्नर पे से कहीं पे लग जाता है तो आपके लैपटॉप को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचने वाला, जो कि इसका एक काफ़ी बड़ा प्लस पॉइंट माना जाता है। और पीछे की साइड इसमें हमें दो फ़ैन आउटलेट के दिए जाते हैं, जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ से यहाँ पे है एक हमें राइट साइड में देखने को मिलता है, एक हमें यहाँ पे लेफ़्ट साइड में देखने को मिलता है। और अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पे हमें इसके पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, ये इसके यूएसबी पोर्ट्स हैं। इसमें दो टाइप सी फास्ट ट्रांसफ़र के पोर्ट्स जो हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे हमें और भी पोर्ट्स यहाँ पे हमें देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे हमें ईयरफोन या फिर किसी भी चीज़ को आप यहाँ से माइक को कनेक्ट कर सकते हैं। और अगर दूसरे साइड में इसमें पोर्ट्स की बात करूँ तो यहाँ पे हमें एक एच डी एम आई पोर्ट भी इसमें हमें यहीं पे दिया गया है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा, जो कि एक अच्छी बात है। साइड में एच डी एम आई पोर्ट लगेगा तो हमारे लैपटॉप है वो अच्छी तरह वर्क करेगा और हमें पीछे लगाने के बाद उसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि पोर्ट कहीं पे मुड़ तो नहीं रहा है। और मैं बताऊँ तो इसमें यहाँ पे आपको चार्जिंग का पोर्ट देखने को मिल जाता है। और अगर मैं इसको रेटिंग दूँ तो उसको मेरे को काफ़ी अच्छा लगा है। ये थोड़ा सा थिक है, लेकिन जिस तरीके से इसकी थिकनेस मेंटेन करी गई है वो बहुत ही बेहतरीन है। इसकी वजह से अगर आपके कॉर्नर से लगता है तो आपको कोई भी इसमें दिक्कत नहीं आने वाली। दोस्तों आइए एक बार अपने लैपटॉप को ओपन करके देख लेते हैं कि फर्स्ट लुक हमारे लैपटॉप का ऑन होने के बाद कैसा रहता है। तो यहाँ पे मैंने ऑन, जैसे कि आपको पता पहले भी कर लिया था। तो दोस्तों अगर मैं इसकी डिस्प्ले के बारे में मैं आप, आपको बताऊंगा तो सबसे पहले एक बार मैं ज़रा इसमें पासवर्ड डाल लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा लैपटॉप है वो ओपन हो चुका है। तो अगर मैं इसकी ऐप ओपनिंग की बात करूँ या फिर इसकी स्पीड की बात करूँ तो लाजवाब और गजब स्पीड हमें इसमें देखने को मिलती है। ये ऐप्स भी जो हमारे हैं वो एकदम से ओपन हो जाते हैं। जैसे कि मैं आपको दिस पीसी ओपन करके दिखाता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पे दिस पीसी पे एंटर करता हूँ एकदम से ओपन हो जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और 144 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले होने का फ़ायदा ये है कि आपका जो स्मूथनेस है डिस्प्ले की वो बरकरार रहती है और बहुत ही बेहतरीन स्मूथनेस हमें देखने को मिलती है।
दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपका कोई भी डाउट हो या फिर कोई भी क्वेरी हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में पूछना ना भूलें। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।